हेलो फ्रेंड्स, आज का पहला इडियम है दोस्तों पंद्रह नंबर पे play ducks and rakes. Play ducks and rakes, to squander money. दोस्तों एक नया वर्ड हमें सीखने को मिलेगा, स्क्वांडर। स्क्वांडर का मतलब है फिजूल खर्ची करना। तो आपको क्या करना है आपको मालूम है ना, फिजूल खर्ची करने के लिए ई से वर्ड और उसका एंटोनिम बताना है एफ से। एफ से बताना है ऐसे इंसान के बारे में जो फिजूल खर्ची नहीं करता है, बचता है, और ई से बताना है फिजूल खर्ची करने वाला, अत्यधिक खर्चीला होने वाला, उसको कहते हैं ई से क्या, ducks and rakes. Ducks and rakes का मतलब है बहुत ज्यादा पैसे उड़ाना, टू मच पैसे उड़ाना। After the death of his father, उसके पिताश्री की डेथ के बाद, मृत्यु के बाद, he gets into heavy debt, DEBT. दोस्तों ध्यान रखिए DEBT जो है इसमें बी साइलेंट रहता है, डेब्ट नहीं कहते हैं इसे, डेट कहते हैं, यानी कि उधार, यानी कि ऋण। ऋण में बहुत ज्यादा वो फंस गया by playing ducks and rakes with money. Money के साथ डक्स एंड रेक्स खेलता रहा, यानी कि बहुत ज्यादा पैसे उड़ाता रहा। पैसे उड़ाते उड़ाते वो बहुत ही ज्यादा भारी ऋण में दब गया, ऐसा ये स्टेटमेंट कहना चाह रहा है। So play ducks and rakes का मतलब होता है अत्यधिक पैसा खर्च करना। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका DigitalTyari चैनल पे। मैं श्रेयांश कोठारी लेके आऊं दोस्तों आपकी प्यारी किताब objective general english. एक बहुत ही शानदार उम्दा किताब है, बहुत ही ब्यूटीफुल किताब है, और इस किताब को देखते देखते आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। बस इसी तरीके से आप मेरे साथ बढ़ते चले जाइए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, इडियम्स का चैप्टर है, मजेदार ही चैप्टर है। बहुत सारे कंपटीशन एग्जाम में ये डायरेक्टली एग्जाम के क्वेश्चंस बनते हैं। SSC के तो करीब करीब सारे ही प्रकार के पेपर्स में ये आते ही हैं, तो अगर आप इसे मिस कर रहे हैं तो बहुत बड़ी चीज मिस कर रहे हैं। अगले इडियम पर हम चलें उससे पहले क्या करेंगे, लिए चलते हैं दोस्तों अगले एडजेक्टिव फ्लॉलेस। और आपको पता है ना इसे क्या कहते हैं हम, आज की मिठाई। क्या आपने खाई दोस्तों? आज की मिठाई है without a flaw. Without a flaw का मतलब होता है विदाउट अ फॉल्ट। फॉल्ट का मतलब होता है विदाउट एन एरर, किसी प्रकार की एरर नहीं है, किसी प्रकार का फॉल्ट नहीं है, किसी प्रकार की त्रुटि नहीं है, उसे कहा जाता है त्रुटि रहित, यानी फ्लॉलेस, एररलेस, बिना किसी एरर के, यानी कि अनफ्लॉड, या फिर आप कह सकते हैं परफेक्ट। परफेक्ट का मतलब है किसी प्रकार का। It was a flawless performance by Sachin Tendulkar, बिना किसी गलती के, गलती नहीं होना, एररलेस होना, उसे कहा जाता है फ्लॉलेस होना। सो यहां फ्लॉ एक नया वर्ड सीखा, फ्लॉलेस एक और नया वर्ड सीख लिया। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, हमें तो करना क्या है, आगे बढ़ते रहना है।
छह नंबर नहीं सोलह नंबर पे है दोस्तों प्ले फाउल। फाउल का मतलब है चीटिंग, चीटिंग है मतलब गलत, टू डू समथिंग रॉन्ग, गलत कार्य करना, गलत रास्ते पर आगे बढ़ना, उसे कहा जाता है play foul. Don't play foul with your well wishers. अरे यार तुम्हारे जो वेल विशर्स हैं, जो तुम्हारे अच्छे की कामना करते हैं, उनके साथ तो यार गल, गलत मत करो, फ्लॉ मत करो, चीटिंग मत करो, उनके साथ तो फाउल मत खेलो। प्ले फाउल, फाउल वैसे आपको पता होगा बड़े बड़े गेम्स में जहां गलत हो जाता है, रॉन्ग हो जाता है, चीट हो जाता है, उसे फाउल कहते हैं। तो ये कह रहा है अपने वेल विशर्स, अपने शुभ चिंतकों के साथ फाउल मत खेलो, यानी फाउल मत करो। 17 नंबर देख सकते हैं दोस्तों, plough the sand, plough the sands. अब ये देखिए क्या होता है, सॉइल यानी मिट्टी और सैंड यानी रेत। मिट्टी के अंदर आप कुछ अगर बोएंगे तो वो जरूर उगेगा, ग्रो होगा, कोई ना कोई पौधा जो है पेड़ बनेगा। सैंड यानी होती है दोस्तों मिट्टी, हमारे मरुस्थल, हमारे रेगिस्तान है बड़े बड़े राजस्थान में, वहां होती है सैंड और उसमें कुछ भी नहीं पनपता है, ग्रो नहीं करता है, उगता नहीं है, पौधा नहीं बनता है, तो पेड़ कहां से बनेगा। सो प्लो, प्लो का मतलब होता है, P L O U G H का मतलब होता है कोई चीज को बोना, खोदना, उसको अच्छे से हल चलाना, तो उसको कहते हैं प्लो। अब अगर आप प्लो यानी वर्ब है, हल चलाएंगे सैंड के अंदर तो क्या होगा? फ्यूटाइल लेबर। फ्यूटाइल लेबर का मतलब है फ्यूटाइल एफर्ट, एफर्ट का मतलब है प्रयास, लेबर का मतलब है मेहनत, बहुत ही बिना मतलब की मेहनत है, व्यर्थ। फ्यूटाइल को एग्जैक्ट हिंदी में कहते हैं व्यर्थ। सो आप व्यर्थ की मेहनत कर रहे हैं, व्यर्थ के एफर्ट लगा रहे हैं, व्यर्थ का प्रयास कर रहे हैं अगर आप प्लो द सैंड कर रहे हैं, यानी कि भैया मिट्टी में जाके अपना हल चलाओ, काहे रेत में हल चला रहे हो। He can not make money, वो पैसा नहीं बना सकता, because he appears to be ploughing the sand. ऐसा लग रहा है कि भैया वो सैंड में हल चला रहा है। अरे रेत में हल चलाने से क्या होगा? रेत में हल चलाने का मतलब है ये आपके लेबर, आपकी एफर्ट्स जो है वो बिल्कुल चले जाएंगे, फ्यूटाइल हो जाएंगे, फ्यूटाइल हो जाएंगे, व्यर्थ हो जाएंगे। मैं चाहता हूं वी से शुरू होता हुआ एक वर्ड जो व्यर्थ के लिए आए। दोस्तों मैं बीच बीच में इस तरह के गेम्स इसलिए खेलता हूं आपको एक्टिव रखने के लिए, हमारे सेशन को इंटरैक्टिव रखने के लिए। आप मुझे सुन रहे हैं कि नहीं, इस मूवमेंट पे आप मेरे वीडियो में पहुंचे हैं कि नहीं, मुझे कैसे पता चलेगा? वी से शुरू होता हुआ एक वर्ड जो सिनोनिम बन जाए दोस्तों फ्यूटाइल यानी व्यर्थ के लिए। देखते हैं आप में से कितने लोग बादशाह बन पाते हैं। आगे लिए चलता हूं दोस्तों, pour oil in troubled waters. Pour oil in troubled waters का मतलब है ट्रबल्ड वाटर्स हैं, बहुत ज्यादा तकलीफ में, परेशानी में, और उसको शांत करना। शांत करने के लिए अच्छा वर्ड है दोस्तों पैसिफाई करना। आपने सुना होगा एक पैसिफिक ओशन है, प्रशांत महासागर है, तो प्रशांत महासागर क्या है? पैसिफिक यानी कि शांत करना।
मैटर यानी मुद्दे, मुद्दे को शांत करना, अंदर ढकना, दबा देना, आगे नहीं बढ़ने देना, किसी तरीके से शांत करने को कहते हैं to pour oil on troubled waters. The two good friends, बहुत अच्छे दोस्त थे दो, एक्सचेंज हॉट वर्ड्स, गर्म हो गए दोनों, एक दूसरे के प्रति गर्म शब्दों का प्रयोग किया। बट द इंटरवेंशन, दोस्तों इंटरवेंशन का मतलब है दखल। ये नए नए वर्ड दोस्तों कॉपी में लिखते चले जाएं। इंटरवेंशन का मतलब है दखल। ऑफ देयर टीचर, उनके टीचर्स का जो दखल अंदाजी हुई उससे उनके ट्रबल्ड वाटर्स में पोर ऑयल हो गया, यानी तेल गिर गया। P O U R pour यानी उंडेलना, गिराना। सो उनको, उनके झगड़े को शांत कर दिया उनके टीचर के इंटरवेंशन ने, ऐसा ये स्टेटमेंट कह रहा है। तो दोस्तों हमने यहाँ पे अलग अलग नए नए इडियम सीखते जाना है। अभी कुछ इडियम और हैं इस वीडियो में, देखते चले जाइए। इडियम पे आते हैं दोस्तों। अगला इडियम है idiom number 19, pull a long face का मतलब है टू लुक सैड, बहुत ही उदास दिखना। और लॉन्ग फेस का मतलब है फेस लंबा हो जाएगा तो हम बड़े उदास नजर आएंगे। Seema pulled a long face when she was scolded by her teacher on her carelessness. सीधी सी बात, आप अगर केयरलेस रहेंगे, अगर आप ध्यान नहीं देंगे, अगर आप केयर नहीं करेंगे तो आपकी टीचर डांटेगी, और अगर टीचर डांटेगी तो क्या करेंगे आप? You will pull a long face, यानी कि आप उदास हो जाएंगे, सैड हो जाएंगे, डिसअपॉइंटेड हो जाएंगे। सो सैड हो जाना, डिसअपॉइंटेड हो जाना, उदास हो जाना, उसके लिए वर्ड निराश हो जाना, उसके लिए इडियम है हमारा पुल अ लॉन्ग फेस। आज का आखिरी इडियम दोस्तों, पुल वंस सॉक्स अप, यानी कि वर्क हार्ड, भैया मोजे चढ़ाओ, लग जाओ, काम पे लग जाओ, हो जाए आज तो बिल्कुल दनादन दनादन कार्य। सो कड़ी मेहनत करने को कहते हैं pull one's socks up. You must pull your socks up. आपने नोटिस किया हो, वंस जहां पे आएगा वहां एक पॉजेसिव केस आएगा, भले नाउन का आए या प्रोनाउन आए। वंस यानी एक का, योर यानी तुम्हारा, तुम्हारे भैया मोजे ऊपर चढ़ा दो। To get over financial problems, get over भैया उससे दूर करना है। अगर तुम्हें अगर फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स दूर करनी है, तुम्हारे को वित्तीय दुविधाओं से बाहर निकलना है, तो भैया तैयार हो जाओ, मैदान के लिए तैयार हो जाओ, अपने तैयारी कर लो। और मैं दोस्तों आप लोगों से कहूंगा पुल एवरीबडी, मतलब everybody pull your socks up for competition exam. मेहनत के लिए, कड़ी मेहनत के लिए, तैयारी के लिए बिल्कुल हो जाइए, get ready for it and do fight. Fight करें दोस्तों, कोई ऐसा कंपटीशन नहीं है जो आप नहीं पार कर सकते। बस डिटर्मिनेशन चाहिए, एक ऐसा डिटर्मिनेशन चाहिए कि आप कोई चीज को, कोई आपके सामने आ रही कोई भी ऐसी दुविधा को दबा पाए, हटा पाए, अपने रास्ते से हटा पाए। Pull your socks up.
चलिए आज के idioms को समाप्त करते हैं और इसी तरीके के idioms की कहानियां लेते चले आएंगे, आगे बढ़ते चले जाएंगे अगले वीडियो में और, और उसके आगे जो बढ़ते वीडियोस हैं उन सभी में। आप सभी का वीडियोस के लिए धन्य, वीडियोस में बने रहने के लिए धन्यवाद। अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा दोस्तों, अच्छे से सब्सक्राइब करिए, अच्छे से शेयर करिए, पसंद आए तो लाइक भी करिए। Thank you.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.